हेलो दोस्तों, इस समय चल रहा है फरवरी का महीना और फरवरी के महीने में हमने टमाटर के पौधे जो लगाए थे, इनके अंदर फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। यदि आपने भी टमाटर ग्रो किए हुए हैं और उनके अंदर फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है या फिर आप लगाना चाहते हैं तो इसके अंदर हम पूरी जानकारी देने वाले हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हमने जो ये टमाटर लगाए हैं ये गर्मियों में शुरू होने वाले हैं। इस समय इनके अंदर फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है। तो आपको ध्यान रखना चाहिए इस समय जब ये पौधों के अंदर फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाती है तो इनके अंदर हमें फंगिसाइड का छिड़काव करना चाहिए या फिर आपको जो नीम ऑयल होता है उसका छिड़काव करना चाहिए, जिससे कि आपके जो फ्लावर हैं वो नीचे गिरेंगे नहीं और इनके अंदर बहुत ही अच्छे साफ़ सुथरे टमाटर देखने को मिलेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हमारे पौधे ये एक महीने के हो गए हैं और इनके अंदर बहुत अच्छी ग्रोथ है और इनके अंदर फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, फ्लावर एक जगह ही लगभग सात आठ फ्लावर आए हुए हैं और इनके बहुत ही अच्छे फ्लावर के टमाटर लगने वाले हैं। और आगे आपको जब ये इसके अंदर छोटे-छोटे टमाटर लगने लगे तो उस समय आपको इसके अंदर सुंडी के प्रकोप से बचने के लिए पहले से ही जो कोरोजिन नाम की दवा आती है उसका छिड़काव करना चाहिए, जिससे कि आपको आगे आने वाले समय में सुंडी का प्रकोप देखने को नहीं मिले। और खाद की बात करें तो इस समय पौधे को बहुत ही अधिक जब ये टमाटर बनने लगते हैं तो खाद की आवश्यकता होती है, तो उस समय आपको एन पी के खाद का लगाना चाहिए अपने खेत के अंदर और हल्का डी ए पी का छिड़काव भी करके पानी लगाना चाहिए, जिससे कि आपके जो पौधे के अंदर जो टमाटर लगे हुए होते हैं वे उनके अंदर बहुत अच्छी ग्रोथ देखने को मिलती है और उनकी साइज बहुत ही अच्छी देखने को मिलेगी और बहुत ही साफ़ सुथरे टमाटर आपको देखने को मिलेंगे, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। और आप यदि गर्मियों के अंदर टमाटर की खेती करते हैं तो आपको लगभग तीस चालीस रुपए किलो के भाव आसानी से देखने को मिलते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, एक एक पौधे पर अभी ये छोटा सा पौधा है और इनके अंदर बहुत ही अच्छे फ्लावर लगे हुए हैं। तो आप इससे बहुत ही अधिक आने वाले दिनों के अंदर, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इस प्रकार के टमाटर एक एक जगह लगभग दस पंद्रह टमाटर देखने को मिलेंगे।